आज मैं आपको बताने वाला हूँ इशान टूल्स के बारे में, जिसके बेहतरीन फीचर्स के बारे में जानकर आपको मज़ा आ जाएगा, तो पहले आप प्ले स्टोर से इशान टूल्स एप्लिकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, इसका लिंक आपको वीडियो के आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर आप इसको कुछ पर्मिशन दे देंगे, जैसे कि यहाँ पर मैं अलाओ कर देता हूँ, इसके बाद आप यहाँ गैट स्टाटिक पर किलिक करेंगे, तो यहाँ पर फ्लोटिंग विंडोस में आप इसको इनेबल करेंगे, इसके आप अपने मुबाइल फोन पर चलाना चाहते हैं, और आप उसके वाटस अप में जाकर यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, और यहाँ वाटस अप वेब पर क्लिक करेंगे, तो यहाँ से आप इस क्वार कोड को इस तरीके से स्कैन कर लेंगे, तो देखी यहाँ पर य कि यहाँ पर भी आ रहा है और इसी तरीके से यहाँ से भी आप chat कर सकते हैं तो जो भी chat आप करेंगे वो यहाँ पर भी show होगा जैसी कि यहाँ पर मैं high lik करके send कर देता हूँ तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं अब जिसका भी ये mobile phone है आप उसका वापस कर दीजिए, आपका उसके WhatsApp पर तब तक access रहेगा जब तक कि वो यहाँ three dots पर click करके WhatsApp वेब में जाकर यहाँ logout पर click करेगा तो आपका access खतम हो जाएगा लेकिन जब तक वो logout नहीं करेगा तो आपका उसके WhatsApp पर पूरा access रहेगा औ और साथ ही उसके mobile phone में भी ये WhatsApp चलता रहेगा, second tool यहाँ पर दिये गया है walk and chat आप इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आप अपने WhatsApp के background में camera को open कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले यहाँ पर आप accessibility में जाकर इसको on करेंगे, इशान tools और यहाँ आप off की जगह पर इसको on कर दीज यहाँ पर आप OK कर दीजी, तो यहाँ पर यह accessibility on हो जाएगी, अब मैं आपको दिखाता हूँ इसका क्या काम होगा, यहाँ से आप walk and chat को enable कर दीजी, अब आप अपने WhatsApp में जाईए, जो कि आप यहाँ से direct भी open कर सकते हैं, तो यहाँ पर देखी इस तरीके से आप camera open होने के साथ साथ ही chatting भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर हम कोई chat करते हैं, और आप देख सकते हैं, background में यहाँ पर camera चल रहा है, तो साथ ही आप camera से पीछे का view भी देख सकते हैं, और आप यहाँ पर chat भी कर सकते हैं, तो यह होता है walk and chat में, कभी भी अगर आप इसको off करना चाहते तो आप यहाँ walk and chat में जाएंगे और यहाँ से आप इसको off कर देंगे, बाद में कभी भी यूज करने के लिए आप यहीं से on करेंगे, यह on हो जाएगा, थर्ड टूल यहाँ पर दिये गया है WhatsApp status saver, इससे आप दूसरों के जो status होते हैं, उनको save कर सकते हैं, काफी आसानी से, वीडियो यहाँ पर आजाएंगी और images यहाँ पर आजाएंगी, आप यहीं इस पर क्लिक करके यहाँ से इसको download कर सकते हैं, जितने भी आप status, images और वीडि यहाँ पर आप कोई भी message type करेंगे, जो आप send करना चाते हैं, और यहाँ पर आप उस number को डालेंगे, जिस पर आप WhatsApp send करना चाते हैं, बिना उसको save किये, आप send पर click करेंगे, तो यह direct आपको WhatsApp में ले जाएगा, और आप यहाँ से उसको send कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर इ यहाँ से आप बिना save करें, उसको कोई भी document या कोई भी message send कर सकते हैं, एक tool है यहाँ पर fake chat, आप इस पर click करेंगे, तो यहाँ से आप fake chat generate कर सकते हैं, आप यहाँ पर click करेंगे, और यहाँ से आप नाम डाल देंगे, किस नाम से आप यह chat generate करना चाते हैं, जैसे कि यहाँ पर में डाल देता हूं इशान, यहां से आप कोई भी एक प्रुफाइल इमेज चूज कर लेंगे, गैलरी से यहां पर में चूज कर लेता हूं, उसका status आप क्या दिखाना चाहते हैं, आउनलाइन के लिए आप इनेबल यहां से करेंगे, टाइपिंग के लिए आप यहां से सेव करेंगे, तो यहां पर देखिए एक fake chat जेनरेट हो चुकी है, इसको आप उपन करेंगे और यहां से आप कुछ भी type कर सकते हैं, और यहां पर आप इसका screenshot लेकर किसी को भी send कर सकते हैं, यह एक fake chat है, इसी तरीके से यहां पर आप किसी भी नाम से fake chat जेनरेट कर सकते है यहाँ पर नाम डालेंगे, photo choose करेंगे, online दिखाना है या नहीं, और tapping दिखानी है या नहीं, यह सब यहाँ से आप enable करेंगे, और save कर देंगे, तो यहाँ पर यह fake chat generate हो जाएगी, इसके बाद यहाँ पर एक tool है, WhatsApp cleaner, इससे आप अपने WhatsApp को थोड़ा clean कर सकते हैं, जितने भी junk ह वो आप यहाँ start पर click करेंगे, तो सब clear हो जाएंगे, ओके, तो यहाँ पर देखिए, परचपन MB इसने clear कर दिया है, इसके बाद यहाँ पर एक tool है, आप इस पर click करेंगे, तो यहाँ से आप अलग अलग तरह के faces देख सकते हैं, इन्हें आप WhatsApp पर send कर सकते हैं, आप पर select करेंगे, और यहाँ से आप send कर सकते हैं, देखिए, कुछ इस तरह से show होगा, तो इस तरह के faces यहाँ पर काफी सारे दिये गए हैं, यह happy faces है, angry पर click करेंगे, तो angry faces यहाँ पर आ जाएंगे, और other पर click करेंगे, तो other faces आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, यह आप send कर सकते हैं, अपने WhatsApp contacts के साथ, इसके बाद यहाँ पर एक टूल है, text repeater, इसमें आप अपने text को repeat कर सकते हैं, जो भी आप यहाँ पर text दालेंगे, जैसे कि यहाँ पर मैं type कर देता हूँ, इशान is good, और कितनी बार आप इसको repeat करना चाहते हैं, आप इसको 1000 बार तक repeat क कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, 100 time, और repeat पर click करेंगे, तो देखें यहाँ पर यह text इतनी बार repeat हो जाएगा, अगर आप इसको अलग-लग line में repeat करना चाहते हैं, तो आप new line को यहाँ पर on कर दीजी, इसके बाद आप repeat पर click करेंगे, तो यह अलग-लग line में repeat होगा, इसके बाद आप यहाँ से copy करके, इसको कहीं भी share कर सकते हैं, यहाँ पर एक tool दिया गया है, caption status, आप WhatsApp पर जो भी status लगाते हैं, अगर आपको उसके लिए caption चाहिए, तो आप यहाँ से ले सकते हैं, देखें यहाँ पर categories बनाए गई हैं, जैसे कि अगर आपको set status चाहिए, तो आप set पर click करेंगे, और यहाँ पर देखें काफी सारे captions दी गए हैं, आप यहाँ से copy करके, इसको अपने WhatsApp पर लगा सकते हैं, यहाँ पर एक tool दिया गया है, WhatsApp shortcut, आप इस पर click करेंगे, तो यहाँ से आप अपने WhatsApp का एक shortcut बना सकते हैं, पहले तो आप इसको enable कर दीजिए, इसके बाद आप जो भी shortcut रखना चाहते हैं, उसे तरीके से यहाँ पर आप इसको shake कीजिए, अब shake करेंगे, तो यहाँ पर shortcut दीके set हो चुका है, इसके बाद आप बाहर आएंगे, और कभी भी जब आप अपने mobile phone को इस तरह से करेंगे, तो यहाँ पर WhatsApp automatically open हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पर दीखिए open हो गया है, तो कोई भी shortcut आप यहाँ से set कर सकते हैं, यहाँ पर मैं इसको disable कर देता हूँ, इसके लावा यहाँ पर WhatsApp गैलरी है, इस पर click करके जितने भी आपको WhatsApp पर images, videos आते हैं, वो सब आप यहाँ एक ही जगा पर देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर videos आएंगी और यहाँ पर images आएंगी, और यहाँ पर देखिए text to emoji है, यह बताना रह गया है, इस पर click करेंगे, तो यहाँ से आप text को emoji में convert कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखिए मैं A लिख देता हूँ, और किस emoji में आप इसको convert करना चाहते हैं, य यहीं भी WhatsApp पर share कर सकते हैं, तो I hope कि यह वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो like करिए, अपने friends के साथ share करिए, और अगर आपके मन में कोई confusion है, तो आप नीचे comment करके पूट सकते हैं